बड़ी संख्या में लोग जब Ayodhya आएंगे तो उनके ठहरने की व्यवस्था एक बड़ी चुनौती है तीर्थ ट्रस्ट के सामने। आपको इससे पहले हमने एक टैंट सिटी दिखाई जो कार सेवकपुरम में थी, एक और टैंट सिटी दिखाते हैं जो 45 एकड़ में बनी है। आप देखिए ये पूरा जो इलाका है ये तीर्थ ट्रस्ट ने लिया है और इसमें लगभग 6 नगर जो हैं वो बसाए जा रहे हैं। बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पर संतों के, आम लोगों के ठहरने की व्यवस्था की गई है। आप देखिए पूरा जो ये एल्यूमिनियम की आप वॉल देख रहे हैं वो बनाई गई है, चूँकि ठंड से भी बचाना है, ये भी एक बड़ी चुनौती है और इसकी वजह से यहाँ पे ये एल्यूमिनियम की वॉल का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पे देखिए आप इस तरह से एक, अ, कमरे में, छोटे से कमरे में 3 जो बेड्स हैं वो यहाँ लगाए गए हैं। चूँकि संत यहाँ पर ठहरेंगे, बड़ी संख्या में देश विदेश से संत आएंगे, लगभग 8000 तो वो लोग होंगे जो, आ, रामलला के मंदिर में दर्शन के लिए जिनको वीआईपी पास दिए गए हैं, लेकिन बड़ी संख्या में संतों को न्योता दिया गया है। और देखिए किस तरीके से यहाँ पर व्यवस्था की गई है और उनके संतों के सम्मान के हिसाब से ही जो रंग है वो भी रखा गया है। ये देखिए कि, आ, कमरे के अंदर वॉशरूम की व्यवस्था भी की गई है। हालांकि काम अभी लगातार प्रगति पे है। आप देखिए जो नल है वो लग चुका है, यहाँ पे अभी कार्य लगभग चल रहा है। तो यानी कि एक रूम में 3 संत यहाँ पर ठहर सकते हैं और इस तरह से लगभग 45 एकड़ के एरिया में ये जो पूरा नगर है वो बसाया गया है। और, और भी बहुत सारी सुविधाएं हैं जिनका खास ख्याल रखा जा रहा है, क्योंकि बड़ी संख्या में संत देश विदेश से रामलला के दर्शन के लिए आएंगे। इस वक्त गदे-, गजेंद्र जी हमारे साथ हैं जो प्रदेश संगठन मंत्री पूर्वी उत्तर प्रदेश विश्व हिंदू परिषद के हैं और पूरी व्यवस्था देख रहे हैं। सर, हम देख रहे हैं बड़ी संख्या में यहाँ पर लोगों के ठहरने की, संतों के ठहरने की व्यवस्था की गई है, और क्या कुछ इंतजामात किए गए हैं?
ये जो पूरी भूमि है 45 एकड़ में हमने ये छः नगर यहाँ बसाए हैं।
हम्म,
छः नगरों में अलग-अलग स्थान पर।
हम्म,
तो प्रारंभ में जो 22 तारीख को जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है उसमें संतों की रहने की व्यवस्था है। यहाँ पर 4000 संत रहेंगे।
हम्म,
4000 संत रहेंगे तो जो उनके लिए आवश्यक सभी है, तो जैसे अपने ये जो रूम है, अटैच रूम है, फिर 4000 की संख्या संतों की, उनके साथ में लगभग एक 1500 की संख्या व्यवस्था और उनके शिष्य, ये मिलाकर जो रहेंगे उनके सब भोजन और ये सब की व्यवस्था है।
हम्म, अच्छा। हम्म,
तो ये सामने आप देख रही हैं, ये हमारे इस प्रकार के छः भोजनालय इस पूरे 45 एकड़ में छः नगर में छः भोजनालय बने हैं।
हम्म, अच्छा। हम्म, हम्म,
उसी प्रकार से कार्यकर्ताओं के लिए रहना है तो उनके आवास की व्यवस्था हमारी है।
अच्छा।
और ये आवास के साथ साथ और इनको भी दैनिक नित्य कर्म ये सब के लिए तो उनके लिए स्नान, शौचालय ये भी व्यवस्था है।
हम्म,
ये सामने आप देखेंगे तो हमारा ये सेंट्रल स्टोर है।
अच्छा।
ये जो सेंट्रल स्टोर है ये पूरा यहाँ जो छः भोजनालय हैं उनमें जो खाद्य सामग्री है, भोजन सामग्री है, ये सब की जो आवश्यकता होगी तो यहाँ पर एकत्रित होगी, फिर ये जैसे इनकी आवश्यकता के अनुसार वहाँ जाएगी।
अच्छा।
फिर नेटवर्क की भी यहाँ एक थोड़ी समस्या है, थोड़ा बाग और पेड़ और ये सब होने के कारण से, तो ये हमने यहाँ ये बीएसएनएल है, एयरटेल है, जियो है, तो ये अपने
हाँ। हम्म। ये देखिए आप बड़े-बड़े पोल्स जो हैं वो यहाँ पर लगाए गए हैं और नेटवर्क एक बड़ी समस्या है चूँकि ये थोड़ा सा शहर के बाहर है, लेकिन उस चैलेंज को भी आ, स्वीकार करते हुए यहाँ पर आ, जो नेटवर्क सर्विसेज हैं वो दी जा रही हैं। जी।
हाँ नहीं, यहाँ लगभग एक पंद्रह हज़ार तक संख्या अपनी रह सकेगी, तो उतने में तो ज़्यादा संख्या पे थोड़ा नेटवर्क का थोड़ा समस्या हो ही जाती है, इसलिए ये सभी अपने ये दो तीन कंपनियाँ अपने यहाँ और वो खड़ा करेंगी, अपने पोल खड़ा करेंगी, अपने मोबाइल गाड़ियाँ।
हम्म। अच्छा, चूँकि संत हैं तो भोजन भी बहुत सात्विक होगा, तो क्या कुछ खाने में क्या हो सकता है?
हाँ, वो उनके जो भोजन है तो हम वैसे तो यहाँ कहीं भी लहसुन प्याज इस प्रकार की कोई भी चीज़ यहाँ प्रयोग में नहीं आएगी, लेकिन संत हैं तो उनके लिए जैसे बहुत से फल संत हैं जो फलारी बाबा होते हैं, जो कुछ बहुत फलार ही करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं कि वो दोपहर में भोजन करते हैं, शाम को फलाहार लेते हैं, तो ऐसे उनके लिए जो आवश्यक है, फल है, दूध है, सब्जी है, वो दूध है, फल है, इस प्रकार की जो लगता है वो सबकी व्यवस्था यहाँ रहेगी।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। अच्छा, मतलब उन ज़रूरतों का भी ध्यान रखा जाएगा, छोटी से छोटी ज़रूरत।
हाँ, उनका छोटी से छोटी सभी ज़रूरतों का ध्यान रखा जाए सभी।
हम्म। आ, तो देखिए कितनी बड़ी संख्या में 45 एकड़ ये पूरा एरिया है और एक टैंट सिटी हमने आपको कार सेवकपुरम में दिखाई जो छो-, छोटा क्षेत्र है, आ, वहाँ पर कार सेवकों के परिवार जो है उनके ठहरने की व्यवस्था की गई है, यहाँ पर संतों के ठहरने की व्यवस्था की गई है और पूरी Ayodhya में लगभग तीन ऐसी टैंट सिटी हैं जहाँ पर आ, जो तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट है उसने टैंट सिटी बनाई है। साथ ही साथ एक टैंट सिटी ऐसी है जो प्रशासन ने खड़ी की है, उसका किराया बहुत ज़्यादा है और सबसे बड़ी बात कि ये भी टैंट सिटी पूरी तरीके से निशुल्क है। सोलर पैनल यहाँ पर लगातार जो पोल्स हैं उसमें दिखाई दे रहे हैं, सोलर की भी मदद ली जा रही है। सर एक और भी अच्छी चीज़ दिख रही है, सोलर पैनल्स यहाँ पर देख रहे हैं, तो क्या उसकी ज़रिए ही बिजली आएगी?
हाँ हाँ, हमने यहाँ पर सोलर पैनल की भी व्यवस्था की है।
हम्म,
यहाँ तो अपने जो जितना मुख्य मार्ग हैं लगभग ऐसे हमने सोचा है कि सोलर पैनल लगें और लाइट की समस्या होती है या कुछ होती है, और वैसे भी आजकल सोलर का ज़्यादा प्रचार प्रसार भी है।
हम्म। तो मतलब ये जो 22 जनवरी का त्योहार है ये त्योहार ही है।
और हाँ, उत्सव है एकदम, राम आ रहे हैं तो उत्सव ही है। राम तो चौदह वर्ष के बाद आए थे तो Ayodhya में उत्सव हुआ पूरा। अभी तो राम 500 वर्ष के बाद अपने घर में पहुंचेंगे, तो वो भारत ही नहीं तो भारत के बाहर भी रहने वाले ऐसे बहुत जो सनातनी हिंदू हैं, जो सनातनी हैं, वो सब इस प्रकार के उनके अंदर एक उत्साह है एक उनके अंदर।
जैसे घर में कोई आप समझिए त्योहार होता है तो कितने उत्साह से लोग उस उत्सव को मनाने में, उस त्योहार को मनाने में लग जाते हैं और ऐसा ही Ayodhya नगरी में आकर लग रहा है कि रामलला आएंगे, लेकिन अब रामलला आ रहे हैं। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम है और उसकी तैयारियां Ayodhya में जोरों शोरों से चल रही हैं। कैमरामैन अभय के साथ दिव्या अग्रवाल, Ayodhya news 24।